सभी लोग को नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? अच्छे ही होंगे, क्योंकि सब लोग अच्छे हैं, हम भी अच्छे हैं। आज लेके आए हैं CLASS 6 का एपिसोड नंबर 4 रोमन। लेकिन इससे पहले मैं क्वेश्चन करवा देता हूं पीछे वाले का। आइए देखते हैं यार, write the suitable suitable word लिखना यार, तो तू तो आराम से लिख देगा। अगली वाली प्रश्न को देखो, यहां पर कहानी को करो, उसको करके देख लो, तुम्हारे पास हो जाएगा। ये क्वेश्चन को तो मैं करवा ही दिया था। आते हैं धीरे से advance school of math and science लेके आया है। देखिए क्या लेके आया है, रोमन न्यूमरल्स। अगर रोमन की हम बात करें, लिखने की अगर हम बात करते हैं, तो सबका कोई न कोई सिंबल होता है। जैसे कि आपने ककहारा सीखा, क का सिंबल, खा का सिंबल, उसी ढंग से अगर आपने पाई को 1 और यहां पर 10, यहां पर 100 और यहां है 1000। लेकिन सोचोगे कि सर बुक में तो और कुछ पढ़े हैं, क्या करोगे, मुझे पता ही नहीं। अब दूसरे कलर का इस्तेमाल, और दूसरे कलर में हम लेके आ रहे हैं 5। अगला यहां पर 50 और यहां पर 500। मन में एक प्रश्न दौड़ रहा होगा कि आपने व्हाइट ब्लू क्यों कर दिया, क्या रीजन है? उसका रीजन है एक को लगातार, तो सोचो, एक यहां एक टन चावल आया, एक टन गेहूं आया और एक टन मसूर का दाल आया। बच्चे से पूछा गया तो बोला का टन टन टन।
यानी तीन तक रिपीट कर सकते हो। वो है हमारा व्हाइट कलर, व्हाइट कलर है। अगर एक बार आया तो एक, पुनः फिर से व्हाइट में एक, दो, तीन, दस को भी कर सकते हो। दस, ये हुआ बीस और ये हुआ तीस। इसी ढंग से, इसी ढंग से व्हाइट कलर का इस्तेमाल सौ, दो सौ और ये हुआ तीन सौ। अब तुम्हारे पास हजार, वन थाउजेंड, टू थाउजेंड और ये हुआ हमारा थ्री थाउजेंड, यानी तीन बार तक इसे रिपीट कर सकते हैं। अब तो सोचोगे इसको क्यों नहीं कर सकते हैं? ये बात को सीखना जरूरी, और इस बात में हो गया मजबूरी। वह मजबूरी क्या है पता है? पता है? वह मजबूरी है, और वह मजबूरी है टेन के साथ, टेन के साथ कि इसको करना होगा ब्लू कलर, क्योंकि ये खाएगा double roll, double roll, double roll. यानी कहने का सेंस के सर फाइव के पहले अगर ये वन लगता है, फाइव के पहले वन लगता है, फाइव के पहले वन लगता है, बन जाता है फोर, यानी कहता है फाइव से कम, फाइव से कम। लेकिन वही फाइव के बाद एक लगता है, फाइव के बाद एक लगता है, बोलता है सिक्स, यानी पांच के पहले फोर हुआ, पांच के बाद सिक्स हुआ, फाइव के पहले फोर हुआ, फाइव के बाद सिक्स हुआ। ये क्रिया टेंथ पर भी होता है, उसे उसको ब्लू कलर चढ़ा दिया गया। यहां पर टेंथ के पहले वन आ गया, नाइन्थ हो गया, और यहां टेंथ के बाद आ गया, इलेवेंथ हो गया। अब तू समझ रहे होगे ये एल के पास तो होगा ही, पता है एल है पचास की वैल्यू, अगर इसके पास ये लग गया, ये वैल्यू चालीस, यहां से हटाने का प्रयास, हटाने का प्रयास और नए जमाने से लाने का प्रयास। ये एल के पहले एक्स रख गया, ये हो गया फोर्टी, और यही अगर बाद में लगा ये हो गया सिक्सटी। अब हम बात करेंगे, चलते हैं डी के पास, डी के पास चलते हैं, लेकिन उससे पहले भी सी को काला क-, ब्लू करना पड़ेगा। पूछो क्यों, पूछो क्यों? जब भी कोई अगर ब्लू हो रहा है इसका मतलब वहां पर सट सकता है, सट सकता है, यानी अज्ञानी। ये अगर बात करें तो हंड्रेड में टेन चला गया, हंड्रेड में टेन चला गया, जवाब हुआ नाइंटी, जवाब हुआ नाइंटी, जवाब हुआ नाइंटी, नाइंटी। यह बात को समझ में आ गया होगा। यहां पर भी यह होगा, ये सी यानी सीएम चीफ मिनिस्टर का वैल्यू नाइन हंड्रेड, लेकिन हमसे लिखा हुआ है तो यह वैल्यू इलेवन हंड्रेड। बिल्कुल आपने रोमन न्यूमरल्स को सीख रहे थे और आपने सीख गए होंगे। अब क्या होगा पता है? क्वेश्चन चलेगा, क्वेश्चन चलेगा, और क्या हो सकता है? क्वेश्चन चलेगा ना, चला दे, करने आ गया सब लोग का सैंपल। बिल्कुल आओ देखते हैं क्वेश्चन सीरीज को। देखो कहता राइट द न्यूमरल्स। अरे भैया उनहत्तर लिखना है, उनहत्तर व्हाइट से कर दे, सिक्सटी नाइन लिखना है। सिक्सटी नाइन कैसे लिखाएगा? सिक्सटी प्लस नाइन। एक विद्यार्थी लिखा सिक्सटी प्लस नाइन, मैंने उसको पीटा, बोला सर क्यों पीटे? हमने रोमन में कैसे होता है हिज्जे करना भी तो सीखो। सिक्सटी क्या है? बोला ना सर जी ये तो पचास प्लस दस प्लस दस में सर एक लटकल है, लटकल।
यानी पचास के लिए एल इस्तेमाल, दस के लिए एक्स इस्तेमाल, अगला भी दस, लेकिन लटकल है एक कम है सर जी, यानी one. This is the sixty nine. अगली प्रश्न नाइनटी एट है, नाइनटी एट है। क्या नाइनटी एट को कैसे लिखेंगे पता है? पता है? एक बार भी बोला नाइनटी प्लस एट। मैंने कहा तुम्हारा दिमाग सही है? बोला सर जी सही है, हमने नाइनटी लिखाता है। तो बोला ना सर जी, सी मतलब हंड्रेड हुआ सर, आई में दस कम है सर, यानी दस लटक जाएगा, और फिर पांच है सर जी, और पांच माने भी, और तीन गो है सर जी, हमने वही लिखो ना, तो X C five triple one. कैसा लगा? हेजे करने आ गया है तो हेजे करके अगर करोगे गलतियां नहीं होगा दोस्तों। अगला, अब इसको थोड़ा पढ़ो ना, पढ़ो। दस दस बीस और दस में एक लटकल है यानी ट्वेंटी नाइन। यहां पर हो चालीस पैंतालीस, यहां पर हो पचास चार चौवन, यहां पर हो पचास पचपन फिफ्टी सिक्स, यहां पर हो सिक्सटी फाइव, यहां पर हो नब्बे पंचानवे दो संतानवे। अब बाकी तो तुम लोग भी तो पढ़ोगे ना यार, माने सब हम ही पढ़ दे, खाली तुम सुनोगे, कॉपी कलम नहीं लोगे। अरे लिखना भी पड़ेगा, बनाना भी पड़ेगा। दोनों हाथ से तालियां बजता है। अगर हम इतने जोश से काम कर रहे हैं तो उतना ही जोश से कम से कम तो तुम्हें भी काम करना होगा। अगले वाले को लिखना है, हम समझते हैं आराम से लिख दोगे। हंड्रेड है तो सी, यहां सी फाइव वन, यहां नाइनटी टू लिखना है, तो यहां पर एटी एट। बाकी लोग को क्वेश्चन को कर लोगे, बिल्कुल करना पड़ेगा। अब हम कंपेयर करना ट्रिकोटोमी रिलेशन। ट्रिकोटोमी का मतलब होता है या तो लेस होगा, या ग्रेटर होगा, या इक्वल होगा।
Less than, greater than, equal than, इसी को बोलते हैं ट्रिकोटोमी। तो देखो ये न्यूमेरिक वैल्यू में फोर है और ये वाला नाइन है, तुम्हें पता है कि फोर बड़ा है कि नाइन बड़ा है, नाइन बड़ा है, सही सिंबल ये हो जाएगा। अगला यहाँ देखो ये फिफ्टी टू, ये भी फिफ्टी टू, यानी फिफ्टी टू फिफ्टी टू बराबर हो गया, बराबर हो गया, बराबर हो गया, बराबर हो गया। अगला है ये है ट्वेंटी नाइन और ये है फिफ्टी, यानी फिफ्टी बड़ा हो गया। यहां पर है ये फोर्टी सिक्स और यहां फोर्टी फोर, यानी फोर्टी सिक्स बड़ा हो गया। यहां फोर्टी टू एंड एल माने पचास, पचास बड़ा हो गया। यहां पर फिफ्टी फोर और यहां पर sixty four, This is the 54 and 64 and 60 and ये लिखा हुआ है 60। यहां पर तुम्हारे पास ये देखो 59, ये बड़ा है। यहां देखो ये 90 है, ये 100 है। यहां देखो ये 100 और ये 99, ये 93 और ये 97 बन गया। तो आप हमारे creator super 30 चैनल पर देख रहे हैं जो 5 से 10 तक advance school of math and science 11 twelfth JEE की अगर हम बात करें सरदार पटेल सुपर 30, तो आगे हम लोग बात करते हैं। Which of the following symbol are not meaningful? Write the correct numbers. अब बताओ यार, ये दो को भी होगा, उसकी भावनाओं को समझो। भी भी मैंने पांच पांच दस लिख रहा है, लेकिन 10 रुपया तो ऐसे होता है ना, तो करेक्ट हो गया। अगला ए भी नहीं होगा, 4 लिखने का प्रयास कर रहा है तो 4 ऐसे होगा। ए भी नहीं होगा, 40 लिखने का प्रयास कर रहा है तो 40 ऐसे होगा। यहां पर देखेंगे एल एक्स यहां पर चालीस, पांच पैंतालीस, एक छियालीस, सही है। यहां पर ये वाला बात देखेंगे गलत है, पचास तीस अस्सी नवासी लिखना चाह रहा है, यानी यानी यहां पर पहले सी ये वाला और ये ऐसे होगा नब्बे, दस ज्यादा उससे एक कम, नो, यहां पचास साठ सत्तर अस्सी, ये भी नब्बे लिखा हुआ है। अगला ये गलत है, ये गलत है, यह लिखना चाह रहा है पंचानवे को पंचानवे, ये पहले सी होगा, ये दस करेगा नब्बे हो जाएगा, ऐसे करेगा हो जाएगा। बाकी क्वेश्चन को आप लोग करेंगे। अब सब में पांच जोड़ना है, ये आठ है पहले से, तेरह हो गया, ये हो गया, ये पहले से दस चार चौदह है, पांच जोड़ेंगे उन्नीस हो गया। अगला यहां पर नब्बे है, पांच जोड़ेंगे पंचानवे हो गया, यहां सी है और पांच की बात है, यहां इसी ढंग से ये तो ये पचास साठ सत्तर पचहत्तर की बात कर रहा है, तो यहां पर पचहत्तर हो गया। अगला यहां पर तुम्हारा पचास साठ उनहत्तर है और वहां पर जोड़ दोगे तो चौहत्तर हो जाएगा। इस टाइप तुम करते चले जाओगे तो आराम से इस क्वेश्चन को कर लेना। अब यहां पर मैं एक टेस्ट का करूंगा, क्योंकि पहला चैप्टर संख्याओं को जानो, knowing our numbers, जो टेस्ट होगा उसमें हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों कंबाइंड, क्योंकि क्वेश्चन आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में आएगा और आपको रैंक दिखाया जाएगा, all India rank, all India rank में इस चैप्टर में तुम्हारे पास क्या आता है, तो आप लोग अपने अपने मोबाइल में, मम्मी पापा के मोबाइल में, किसी मोबाइल में एप्स को डाउनलोड कर लीजिए। सरदार पटेल सुपर थर्टी जो पीरा उठाया है टेस्ट सीरीज के लिए, जैसे ही चैप्टर एंड होगा आपका टेस्ट सीरीज चालू हो जाएगा और पहला चैप्टर आपका सिक्स क्लास का समाप्त हुआ, knowing our number, Hindi medium में कहेंगे संख्याओं को जानो।
मिलते हैं अगले चैप्टर लेकर होल नंबर हिंदी मीडियम में पूर्ण संख्या। तब तक के लिए नमस्कार।